स्वामी मधुपरमहंस जी जिनका अद्भुत नाम लेते ही मन मधुबन बन जाता है जिनकी वाणी सुनते ही हृदय पुलकित हो उठता है ध्यान लगते ही आत्मा आलोकित हो पर मात्मा के दर्शन करने लगती है ऐसे श्री सत्गुर की महिमा का वरणन कहां तक करें जो अनन्त हैं हमें पता हैं कि एक दिन दुनिया शोड़ के जाने वो तो इस दुनिया का सौदा कठा कर रहे हैं आत्मा के लिए सर्शन नहीं है जबकि हमारे धर्म शास्त्र एक बेसिक चीज़ बता रहे है यह आत्मा अवनाशी है नित्य है किसी देश काल में आत्मा का कभी नाश नहीं होता आदमी उसकी तरफ नहीं जा रहा है आईए हम देखें कभी-कभी हम मानियों को पढ़ते हैं जिसमें अंतरिक्ष यात्राओं का उल्लेख है यह सब कुछ संभव है आप दूर मत जाएए छे शरीर तो बहुत उची बात है हम दो शरीर की तरफ चलते है आप हर रोज नीन में जाते है पूरा यह बोड़ी सीजो जाती है आप इसमें से निकलते है एक दूसरे शरीर में प्रवेश करते है उससे आठ घंटे, साथ घंटे नीन में सोय रहते है और यह शरीर दूसरी अवस्ता में होता है इस कारण से आप उस शरीर में दूसरे में प्रवेश करके पूरी दुनिया देखते है जितनी देर आप वो दुनिया देख रहे है आपको वो सत्य लग रही है वो नित्य लग रही है इसी तरह अभी आप यह शरीर में है यह दुनिया आपको नित्य लग रही है वज़य बताऊ वज़य है छे शरीर हैं आपके पास चार अवस्ताइं भी है आपके सवस्ता में जाना चाहते हैं क्या हैं, आप चीज करो कौन सी अवस्ता चाहते हैं? ये हैं जागरत सौपने अशु्सप्ति, जागरत तुरिया, मूल चार अवस्ताएं बोली, जिस अवस्ता में अभी बैठे हैं, इसको जागरत कहते हैं, आपकी मर्जी हैं जिस अवस्ता में जाओ, जा सकते हूँ, पर आ आप ये मानें यह अवस्ता घ्रमाग का इस समय हमारे जो सेल काम कर रहे यह दोखा दे रहे हैं ये जिस अवस्ता में बेठे हुए या अन Inside अवस्ता है पर जैसे आप प्रफ्टनमें बैठते हैं स्वप्पने देखते हैं सवप्पने की सब चीज़े- सत्य लगती है वो अवस्ता का खेलता जब आप जाग जाते हैं तो आपको लगता है ओ ये मिथ्या है इसी प्रकार जब आप तुरिया वस्ता में चले जाएंगे ये आल एक्टिविटीज आपको बेवकूफी लगेगी वक्वास लगेगी भर्मांक लगेगी वो अवस्ता बड़ी आनन्दमई है उस अवस्ता में अभी से एक हज़ार गुना ज़्यादा ग्याना जाता है कहीं कहीं इन अवस्ताओं के विश्य में कोई बोल नहीं रहा है यदि आज आप अध्यात्म की तरफ चलें तो टोड़ा टोड़का जादू जड़ी और माला लकड़ पूजा पत्थर तीरत हैं सब पानी कहत कभी सुनो भाई सादो चारो वेद कहानी किस से कहानिया यह चलती है इसी तरह कुछ लोग कैसे फिरमित करते हैं कि नागिन नाग बीन से नाचता है अभी वेग्यान को ने सिद्ध कर दिया उसको तो कहानी नहीं है आपने सपेरे को भी देखा होगा बीन बजाता है सांप नाचता है पता है क्या है चला की वो बीन का ठसका मारता है सांप को ऐसे तो सांप अपने को बचाता है तो जहां जहां बीन जाती है वो बीन की तरफ अपनी गर्दन करता है अपने को बचाने के लिए कि यह मारेगा नहीं तो इससे फिर वो क्या करता है सपेरा जब यूँ बीन गुमाता है वो गर्दन भी यूँ गुमाता है वो नाच नहीं रहा है वो बीन से अपने को प्रोटेक्ट करने के लिए ऐसा कर रहा है फिर आकरी में काफी बजाने के बाद वो क्या करता है ऐसे फिर मारता है बीन से साप भी ऐसे करता है फिर क्या कहता है कि ये अभी कह रहा है और नाचूँगा और सब यही मान रहे नहीं, उसने end में उसको जब इस तरह किया, उसने react किया, ऐसे फन मारा, तो वो क्या कहते है, सपेरा कहते है, कि अभी साफ कह रहा है, और भी नाचना है, बीन बंद मत करो, ऐसा नहीं है, पूरी दुनिया यही जान रही है, हकीकत क्या है, साफ के पास कहानी नहीं है, तो बीन क्या खाक सुनेगा, सपेरा उसको जब बंद पड़ा हुआ है, पिंडे में, तो बीन मार करके जगाता है, वो बीन से बहुत डरता है, जैसे आपको कोई डंडा मारे तो आप डंडे पर निगाह नहीं रखते हो, साफ इस तरह बीन पर नज़र रखता है, उससे मारता है वो कहा है, तो जैसे जैसे उसको बजाते बजाते ऐसे गुमाता है, वो ऐसे गुमता है, बीच में ठसका भी मारता है, तो साप जो है ना, वैलेंस करता है, उस पर प्रतिक्रिया करता है, तो जैसे जैसे यूँ यू कर रहा है, बीन वैसे वैसे, साप अपनी गर्दन कर रहा है बीच में वो बीन को गोता खिलाता है तो सांप भी यूँ गोता खाता है कहता है देखा नाच रहा है जब सपेरे को बीन बजाना बंद करनी होती है तो एक ठसका और मारता है तो सांप डंक मारता है तो वो क्या कहता है देखो ये कह रहा है कि और भी बीन बजाओ, पूरी दुनिया यही मान रही है ना, इसी तरह कुछ जीवों में खास बाते हैं, खटमल, अगर आदमी गुच्ची मार कर सो जाए, कोई नहीं जान पाएगा सही में सोया है नहीं, खटमल, आपके ब्लट के वाइबरिशन से जान जाता है, आदमी जा हैं, काटने के साथ मैं से यू किया जाएगा, मर जाऊँगा, उसके पास प्रकृत ने इस ताकत दिया, वो आदमी सोया हैं, नहीं, यह जान जाता है, मच्छ को आप जब काटते हैं, मच्छ काटता है, आप हाथ यू ले जाते हैं, कहां से हमला आता है, उसके पंकों में, इस पंदन है, वो इतने हाँ से हाथ आया, वो जान जाता है, इधर से हमला आया, पहले ही उड़ जाता है, तो इस तरह से जियों में ये चीज़े हैं, इस तरह मैं क्या कहना चाह रहा हूं, कि दो बिजनिस बड़ी हाई हैं, धर्म शेतर की और साफ्ट वेर की, इसमें आदमी उलज गया, और ये अपने अंदर शरीरों की तरफ नहीं गया, जिस तरह आपके पास छे शरीर हैं, आपके पास चाहरा वस्ता हैं, किस में जाना रहना चाहते हो, उसमें रह सकते हो, आप शाह हो तो नीन में रह सकते हो, सौपन वस्ता में, वो आपकी मर्जी है, जब भी स से प्रग्यामे जाने के लिए भी आप अंदर की दुनिया देख सकते हैं पुरा ब्रमान इस देखेगा नाम खुमारी नानका चड़ी रहे दिनलाद लेकिन आप किसी इसके आदी हो चुके हैं बता ना हूँ आप इस इस्तुल शरीर में रहने के आदी हो चुके हैं क्यों सिस्तुल शरीर की इंद्रियों का आनंद की लट बढ़ गई है इसलिए सब वाणियों में आया कि इंद्रियों का आनंद छोड़ करके अपने को फर्मात्मा की तरफ जो लेकिन आदमी इसका लाब नहीं समझ सका कह दिया सबने सुम्रंट करना अच्छा सुम्रंट क्यों कर जागरे तवस्ता में आपका कंसंट्रिशन पाइंट होता है आंखों में जब आप नीन में चले जाते हैं तो आपकी कंसंट्रिशन पाइंट होती है कंट के लेफ्ट में बाल से एक अज़ार गुना बारी कोश्का हैं आप उसमें बैठ जाते हैं जब आप सुसुप्ति मे जाते हैं तो अभी दिल में होती है और जैसे आप शुष्मना में पहुँच गये तो आप फूर्ट इसने दब कॉंसिंस में पहुँच जाएंगे तब आपकी चेतना इससे अलग किसम की हो जाएगी वो नाम-खुमारी नान का चड़ी रहे दिन रात उस सवस्ता में वो लुष अख़्या नहीं दे रहे हैं समस्ता वwarman खेल भरमांड का पंडे में दिया पूरा भ्रमांड आपकी बोडि में आये बंदू इस प्र initiatives बस अगर हैं शौक मिलने का तो हरदम लॉ लगाता जाँ तो यह लहाँ है क्या आप बंदे है अब इस बोड़ी में बंदेений है इस शरीर में बंदिय है कैसा बंदिय है आप कहेंगे मैं तो जहां भी चाहूं जा रहा हूं नहीं आपको आप तो उस शेर की तरह हैं जो पिंजडे सरकस का शेर वो पूरी दुनिया गुमता है लेकिन रहता कैद है वो दिल्ली भी जाता है बंबई भी जाता है सरकस जाती है लेकिन पिंजडे के साथ जा रहा है वो आज़ाद होकर नहीं जा रहा है आप इस शरीर को ढोए जा रहा है आप इसमें रह गए आप उस तोते की तरह हो गए है आप ने देखा होगा हम सब उस तोते की तरह हो गए है आपने देखा होगा फोटपात पर कुछ क्रोड़ लोग बैढ़ते हैं एक तोता लेकर उन्होंने अपने बाल और दाड़ी महात्मा वाली रखी हुई है सही में वो शिकारी है डेंजर लोग है उन्होंने क्या कर रखा है 20-25 लिफा फिर रखे हुए है एक पिंजरे में तोता है भविश्य जानने के लिए पहले 20 सर्पे थे आज कर पता नहीं कितना लेते हैं पचास अब क्या होता है तोता बहार आता है पिंजरे से बहार आकर एक लिफापा उठाता है लड़ खड़ाता हुआ वापिस पिंजरे में जाता है आप सोचते हैं तोता बहुत बड़ा ग्यानी है मेरा भविश्य बता रहा है उसमें क्या लिखा हैं कामन बाते लिखिये आपके बिगडे हुए रुके हुए काम होने वाले है मैं आपको बताता हूँ हर आदमी के काम रुके हुए है हमारे भी रुके हुए ठीक है फिर वो बोलता है आपकी समझाओं का निदान होने वाले हैं हर आदमी के साथ समझाओं है फिर कहता है अभी आपके दुख जल्दी खतम होने वाले है हर आदमी के साथ दुख है ये दुखों का संसार है आखिर आपने एक बार भी नहीं सोचा मैं अपना भविश्य किस से पूछने जा रहा हूँ सुनो ये बिजनिस है आपने ये सोचा तोता कोई अंतर यामी है ऐसे ही आप जब वेट ट्राइल मेशीन पर खड़े होते हैं आपका वजन आता है उस पर फिर लिखा होता है आप बड़े दयालू है आप यानि आप दूसरे का दुख समझने वाले है आप किसी में नहीं लिखा है आप मूरखो आप बुद्धी माने है ऐसी ऐसी बाते लिखी उसको पढ़के आप कहते हैं वाँ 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 ये तो मेरे उपर मेरा भविश्य बता है आप ऐसा करना पत्थर रखना वेट ट्राइल मशीन पर पत्थर रखना अच्छा गदे को खड़ा कर देना और एकर बै डालना उसको ये मतलब नहीं या कौन खड़ा है वो गदे के लिए भी कहेगा आप बुद्धी मान आदमी है हम लोग क्यों बेकूब बन रहे नहीं कहेगा कुत्ते को रख देना उसको एक रबै से मतलब है इसी तरह हम सब बने बुद्धु बन जाते हैं साहिब ने सीधा सीधा बोल दिया तंत्र मंत्र सब जूट है मत भर्मो कोई आपको मैं एक परसंग बताता हूँ मेरे पास अभी भी एक कटिंग है प्योपर की राजपक्षे ने जोच्छियों के चक्कर में अपनी गद्धी गवाई श्री लंका के राश्टपती थे राजपक्षे पान साल के लिए निर्वाचंथा उनका उनके तीन साल हुए थे उनके जोच्छिय आचारे ने बुला इस समय तुमारी जन्म कुनली के अनुसार लगन अच्छी हैं अगर अभी तुम चुनाव कराओगे तो तुम जीत जाओगे राजपक्षे ने दो साल पहले पार्लियमेंट डिस्वाल्प करके इस्तिफा देके चुनाव करा लिया हार गया कौन जीता सेना नाई के इस समय श्री लंका का राश्टपती है सेना नाई के तो अखबार वालों ने एक टाइटल लिखा अखबार वाले टाइटल बड़ा टाप लिखते है कैसा लिखते हैं पता है जैसे आश्ट्रेलियम यह वराट कोली ने 125 रन की पारी खेली कुछ तो उन्होंने लिखा वराट की वराट पारी लिखा था ना वराट कोली की वराट पारी वो मशालेदार न्यूज देते हैं थी है तो उसने भी मशालेदार न्यूज दिया था कि राज पक्षे ने जोचियों के चक्कर में अपनी गद्दी गवाई ऐसा ही पहले भी यहां भी हुआ था आप सोचें जब नेशनल लेविल के जोचियों का यह हाल है तो गली कुचे में जो बैठा हुआ है वो क्या जलुम मचाता हुआ आप आइडिया लगा हैं न यहां साहे बुला तंत्र मंत्र सब जूट हैं मत भर्मो कोई साथ शब्द पाई बिना कागा हंस नहोई वास्ताव में आपके शरीर की एक ताकत हैं कि नहीं है इससे सूंग देते हो कि नहीं इससे देख लेते हैं कि आप नहीं आपके आँखों में सिस्टम बना हुए हैं देखने का आपके कानों में सुनने का शिष्टम है की नहीं है आपके पैरों में चलने का शिष्टम है आपके मुँ में बोलने का शिष्टम भी है न इसी तरह है जो आपका अंतवाग शरीर है उसमें ब्रमान ये यात्राइं करने का शिष्टम है सबकी गटरी लाल हैं कोई नहीं कंगाल आप मैंने एक उधार्ण दिया आप दूर मत जाएं छे शरीर तो बहुत बड़ी बात है सपने के शरीर की तरफ चले आप नीद में जाते हैं देखिए क्या होता है आप सपने देखते हैं इस शरीर से निकल जाते हैं उसमें प्रवेश्ट लेते हैं वह आप ही तो थे पूरा ये शरीर किस तरह से आप निकले आपको ये भी पता नहीं चलने दिया मैंने कहा ना हम सब सरकस के शेर की तरह हैं जो पूरी दुनिया घूमता हैं लेकिन रहता कैद हैं रहता केद हैं इस तरह आत्मा को उसकी अन्भूती नहीं होने दी जा रही है आप एक बहुत बड़ी सयाद और शात्र ताकत के हाथ में हैं वो ताकत आपको अपने मन चाहे तरीके से सब काम करा रही है अजी आप कहेंगे ना मैं तो स्वतंत्र हूँ जहां चाहूं चला जाता हूँ जो चाहूं करता हूँ नहीं आप से सब कुछ करवाया जा रहा है आपको शरीर में रहने के लिए बाद्य किया परमात्मा ने आपको दाथ दिया है एक चांस दिया है जैसे 60 elements are contained in soil धर्ती के अंदर 60 धातु है दिखते नहीं है उनको परिशकार में लाना है तो सब कुछ इसमें ये श्टील का गिलास भी धर्ती से निकला लेकिन खोदों कहीं गिलास अंदर पड़ा हुआ नहीं है रा मट्रियल निकलता है उससे सब कुछ बन गया इसी प्रकार से आपको परमात्मा ने एक बहुत बड़ा चांस दिया इस महानातन का ये दुर्लब है पर वो आपके साथ विश अम्रित रहत एक संगा मलिया गिर में रहत भुजंगा आपके साथ मुद्धी पर ताक्तें भी काम कर रही है और विशली शक्तियां भी है आप बंदन में हैं आप देखो न सबसे बड़ा कोतुक बताता हूँ आत्मा की व्याक्या है शरीर में रहकर इतने जनम हुए आपको अपनी आत्मा नहीं देखने दे रहा हूँ इसी पर चिंतन करना घर जा करके हम अपनी स्वात्मा को नहीं देख सकते हैं मैंने एक सेंटेंस कई बार दोह रहा है और कई बार दोह रहूंगा कई बार प्रसंगा आया राश्टपती रीगन के पिये एक जेंडर ने एक महवाक्या बोला था वो वर्ष का महवाक्या था मुझे यूं लगता है हम सब धर्ती पर रहने वाले लोग किसी शात्र ताकत के हाथ है उस शात्र ताकत में इतनी शक्ति है कि हम सब से जो भी चाहे कराती है वो ताकत इतनी ताकतवर है कि हम सब धर्ती के लोगों का दिमाग और ध्यान एक ही बार में डाइवर्ट करके किसी भी दिशा में लगा सकते है धर्ती के सभी लोगों का दिमाग एक ही साथ डाइवर्ट कर सकते है इतनी ताकत है उसमें मुझे यूं लगता है वो शात्र ताकत हम सब को अभी विनाश की तरफ ले जा रही वो कोन है वो है मन अब यहां साहिब ने मन को एक्सपोस किया मन का भेद खोला तेरा बेरी कोई नहीं तेरा बेरी मन यानि हमें एक ताकत बाद्य कर रही है यह सब करने के लिए हर आद्मी को पता है कि मेरी शादी हुई विदिवद परह इस तरी के अब तरफ मुझे नहीं देखना है फिर भी जा यह आँखे कीश रही है पूरा मटरियल इसमें फ्राड है यह शरीर महान होने के साथ-साथ साहिब इसके दूसरे पक्षकों भी बोल रहे है यह तन विश्की बेलरी गुर्व अमरत की खान शीष दिये जो गुर्मे ले तो भी सस्ता जान कभी राद तो भी सस्ता जान इसमें दिप ताक्तें भी है लेकिन आप देखें जो नेगटिविटी है नेगटिव पावर आपको ज़्यादा जख्ड़े हुए है इसमें काम भी है क्रोध भी है लोब है मौ है एंकार यह तो आत्मा नहीं है फिर यह कहां से आई यहां साहिब एक शब्द कहा रहे है इस तन में और रहे न कोई मन और जीव रहे मिल दोई इस बाड़ी में और कोई नहीं है आत्मा और बन है लेकिन कितना शात्र है आत्मा को नहीं बता चलने दे रहा है आप यहां आए आप अपनी आत्मा को घर में रखके नहीं आए आप प्रेशन उठा इस समय आपकी आत्मा क्या कर रही है आओ मैं बताओ आप अभी मेरी तरफ ध्यान नहीं दो आँख बंद करके खड़े हो मुझे बताओ आत्मा क्या कर रही है जब ये खड़े थे आत्मा टांगों को लेके खड़ी हुई थी अभी जब बैठे तो आत्मा इस शरीर को बिठा कर बैठी हुई है जब देख रहे तो आत्मा देखने में लगी है आपकी आत्मा की पूरी काम कर रही है कर दो आत्मा देखने में लगी है